हेलो फ्रेंड्स, मैं SavitaShekhawat, मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की Recipe में हम बनाएंगे एकदम ही होटल वाली जैसी लबाबदार Anda Curry, जो खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी भी होगी। इसकी जो ग्रेवी होगी एकदम ही सिल्की स्मूथ सी ग्रेवी बनकर तैयार होगी। और इसकी खास बात यह है कि इसको हमने बिना टमाटर के बनाया है, फिर भी ये बेहद ही स्वादिष्ट बनकर तैयार हुई है। और वैसे Anda Curry सभी को बहुत ज़्यादा पसंद होती है, बच्चे हों या बड़े। और इसकी जो ग्रेवी है हल्की सी खट्टी है, थोड़ी सी स्पाइसी है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो चलिए जल्दी से इसको बनाना शुरू करते हैं। और इसमें हमें जो मसाले लगेंगे वो साथ-साथ मैं आपको बताती रहूँगी। जो पहले की तैयारी है वो हमने कर ली है। यहाँ पे हमने आठ अंडे लिए थे और उनको हमने बॉईल करके उनका छिलका निकाल लिया है। छिलका निकालने के बाद सबसे पहला स्टेप हमने अंडे के अंदर ये करना है कि एक कोई भी टूथपिक लेंगे और उसकी सहायता से इसके अंदर हम इस तरीके से प्रिक कर लेंगे। ऐसा करने से ग्रेवी एग के अंदर तक जाएगी, जो खाते समय बहुत ही बढ़िया लगेंगे। इसको प्रिक करने के बाद में साइड में रख देंगे और बाकी की तैयारी हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमने ये तीन मीडियम आकार के प्याज लिए थे और उसको हमने ऐसे पतले लंबे स्लाइस में कट कर लिया है। इसके बाद में हमें दस से पंद्रह लहसुन की कलियाँ लगेंगी। तो यहाँ पे लहसुन भी हमने छोल कर ले लिया है। साथ में कुछ खड़े मसाले लिए हैं, तो हमने पाँच छः लौंग ले ली हैं, दो बड़ी इलायची और थोड़ी सी हमने जावित्री ली है और दस बारह हमने काली मिर्ची और दो इंच हमने दालचीनी का टुकड़ा ले लिया है। और एक कटोरी हमने दही लिया है, लगभग डेढ़ सौ ग्राम के आसपास ये दही है। तो ये सामग्री हमें लगेगी। इसके साथ में हमें थोड़े से सूखे मसाले लगेंगे जो नॉर्मली हम डेली यूज़ में काम में लेते हैं सब्जी बनाने में। तो सबसे पहले हमने कढ़ाई के अंदर तेल को गर्म कर लिया है। यहाँ पे मैं सरसों के तेल में बना रही हूँ, आप कौन से भी तेल का इस्तेमाल कर सकते हो या फिर आप घी में भी बना सकते हो। तेल अच्छे से गर्म कर लिया है हमने क्योंकि सरसों का तेल है। उसके बाद में हम इसके अंदर पूरी प्याज डाल लेंगे हमारी। तो यहाँ पे प्याज को हमें अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक भून कर लेना है। तो इसको हम बीच-बीच में चलाते रहेंगे और गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे ताकि ये जल्दी भुनकर तैयार हो जाए। अब हम प्याज को इतनी देर भुनने देंगे कि ये अच्छे से ट्रांसपेरेंट हो जाए। जब ये अच्छे से ट्रांसपेरेंट हो जाएंगी, यहाँ पे आप देख रहे होंगे, तो इसके बाद में क्या है, हमें इसके अंदर डालना है लहसुन की कलियां। जो हमने लहसुन की कलियां छील कर ली थी वो भी डाल लेंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा कलर आने देंगे, प्याज और लहसुन के अंदर कलर आ जाए। अब अगला जो स्टेप है हमारा बहुत ही इम्पोर्टेंट स्टेप है। तो यहाँ पे हमें एग को थोड़ा सा फ्राई करना है। तो फ्राई करने के लिए हमें अलग से कोई ज़रूरत नहीं है। अगर हम इसको तेल में डालेंगे तो तेल जो है पूरा उछट कर बाहर आ जाता है। और एक होता क्या है कि अंडे पे बहुत ही ज़्यादा बबल से आ जाते हैं जो खाते समय तो अच्छे नहीं लगते हैं, इसलिए हम इसको इस तरीके से फ्राई करेंगे। तो इसके अंदर एक तो बहुत ही बढ़िया सी खुशबू हो जाएगी जो खाने में बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगती है प्याज और लहसुन की। और दूसरा ये एकदम ही परफेक्ट तरीके से जो है फ्राई होकर तैयार होंगे। आपको मैं दिखाऊंगी फ्राई करने के बाद में। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि इसके ऊपर जो एग है इसके ऊपर भी हल्का सा गोल्डन कलर आया है इस तरीके का, और कोई भी बबल्स नहीं आए हैं इसके ऊपर। तो ये अच्छे फ्राई हो गए हैं, इनको हम निकाल लेते हैं।
और प्याज पे हम थोड़ा सा कलर और आने देंगे, उसके बाद में हम इसको निकाल लेंगे क्योंकि प्याज को हमें एकदम अच्छे से गोल्डन होने तक फ्राई करना है। तो ये देखिए एग जो है एकदम ही परफेक्ट फ्राई होकर तैयार हुए हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारी प्याज भी अच्छे से फ्राई हो गई है। अब इनको भी हम कढ़ाई के किनारे पे लगाते हुए निकाल लेंगे। इनको थोड़ा ठंडा होने देंगे और जब तक हम हमारी आगे की तैयारी कर लेते हैं तो यहाँ पे तेल जो है हमारा गर्म है। अब इसी के अंदर हम एक छोटा चम्मच जीरा डालेंगे। जीरा हल्का सा तड़कने देंगे। उसके बाद में हम इसके अंदर जो हमने खड़े मसाले लिए थे वो भी डाल लेंगे और इसको हम फ्लेवर आने तक थोड़ा सा भून के लेंगे तीस से चालीस सेकंड के लिए। उसके बाद में हम इसके अंदर बाकी के हमारे जो सूखे मसाले हैं वो ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं डेढ़ छोटा चम्मच इसके अंदर धनिया पाउडर ऐड कर रही हूँ। आधा छोटा चम्मच डालेंगे इसमें हम हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच इसमें डालेंगे लाल मिर्ची का पाउडर और साथ में हम कलर के लिए थोड़ी सी इसमें जो कश्मीरी लाल मिर्ची आती है वो डाल लेंगे और इसको भी हम 20 से 30 सेकंड के लिए इसी तरीके से भूनेंगे। यहाँ पे गैस का फ्लेम हमने एकदम लो रखा है। उसके बाद में इसमें हमें दही डालना है और गैस का फ्लेम फुल करके इसको लगातार चलाते रहेंगे जब तक कि इसके अंदर अच्छा सा उबाल आ जाए। इसको हमें बीच में छोड़ना नहीं है, नहीं तो दही जो है पूरी फट जाएगी। तो इस तरीके से इसमें उबाल आ जाएगा, तभी भी हम इसको थोड़ी सी देर चलाते रहेंगे ताकि अच्छा सा उबाल आ जाए। उसके बाद में दही जो है फटती नहीं है और ग्रेवी भी जो है हमारी एकदम स्मूथ बनकर तैयार होती है। साथ में स्वाद के अनुसार नमक डाल लेंगे। तो ग्रेवी में अच्छे से उबाल आ गया है। अब इसको हमें ढककर छोड़ देना है लगभग एक से डेढ़ मिनट के लिए, ताकि ये अच्छे से पक जाए मसालों के साथ में। तो डेढ़ मिनट हो गया है, इसको हमने अच्छे से पका लिया है। उसके बाद में हमने जो प्याज भून कर रखी थी उसमें हमने एकदम थोड़ा सा पानी ऐड करते हुए उसको एकदम बारीक पीस लिया है और वो पूरा पेस्ट हमने इसी के अंदर डाल लिया है। अब इसको अच्छे से चलाने के बाद में हम एक छोटा चम्मच गरम मसाला डालेंगे और इसको अच्छे से वापस मिला देते हैं। मिलाने के बाद में इसको भी हमें ढक्कन लगाकर लगभग एक से डेढ़ मिनट के लिए पकाना है ताकि ये अच्छे से पक जाए मसालों के साथ में। पकने के बाद में आप देखेंगे कि पूरा तेल जो है ऊपर आ गया है मसालों के और मसाले के अंदर बहुत ही अच्छी सी जाली पड़ रही है जो कि इसकी अच्छे पकने की निशानी है। इसके बाद में हम इसके अंदर हमने जो एग फ्राई करके रखे थे उसको भी डाल देंगे और अच्छे से मिला देंगे। अब इस पे हम ढक्कन लगाकर इसको लगभग दो मिनट के लिए एकदम लो फ्लेम पे पकने देंगे तो हमारी Anda curry जो है बनकर तैयार हो जाएगी। इसको बनाने में हमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बहुत ही जल्दी झटपट एकदम होटल के जैसी बनकर तैयार होती है, बहुत स्वादिष्ट वाली। अब इसको पकने देते हैं। तो यहाँ पे इसको पकते पकते दो मिनट हो गए हैं। अब इसका ढक्कन उठाकर इसको हम हल्का सा इस तरीके से चला लेंगे और इसके ऊपर से हम हरा धनिया डालेंगे क्योंकि Egg curry हमारी बनकर तैयार हो गई है।
और बहुत ही स्वादिष्ट बनी है, बहुत ही बढ़िया सी इसके अंदर खुशबू आ रही है फ्रेंड्स। एकदम जैसे होटल वाली Egg Curry हम खाते हैं उसी तरह की Egg Curry बनकर तैयार हुई है और एकदम ही आसान तरीका और बहुत ही कम मसालों के साथ में। अब इसको हम सर्व कर लेते हैं। सर्व करने के बाद में आप इसको गर्मा गर्म चपाती, पराठे, चावल किसी के साथ भी खाइए, ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। देखने से ही पता लग रहा होगा कि एकदम टेस्टी बनी है। और फ्रेंड्स, कम मेहनत में एकदम ही स्वादिष्ट सब्जी बनकर तैयार होती है, तो आप इसे ज़रूर बनाइए। और फ्रेंड्स, अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज की Recipe? Recipe अगर आपको पसंद आई हो तो अपना फीडबैक जरूर दे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।